वेस्टो गाइज, I hope you are doing well, I am Veer, Welcome to Strelow Family, तो कैसे हो दोस्तों मैं आसा करता हूँ, शान्दा तरीके से आप लोग अपनी लाइप को एंजोई कर रहे हो, अपनी सेयत, फैमिली और पड़ाई गाठ्यान काफी अच्छे से रख रहे हो, आप लोगों ने एक गाना सुनाओगा वास्ते, वास्ते गाना है, वहाँ पर एक लड़की जो होती है, वो सोंग गाती है, पर लेकिन क्या होता है, उसका ब्रेक अफ हो जाता है, तो उसका जो बोई फ्रेंड है, उसके साथ गाना नहीं गाता है, तो इसलिए एक मोबाइल रहता है, जिसमें छोटा सा गाना रिक करूँगा फिलाल वाच छोड़ी सी बात ये है कि जो अभी फिलाल जो है ये जो एरफोन है मतलब जो माइक था वो काम नहीं कर रहा है तो जो लैप्टॉप का ही जो माइक है उसी से जो वो इस आप लोगे पास में आ रही है उसी से आप लोगो खाम चलाना पड़ेगा कम से क हम दो दिन तक और किसलिये भोल रहा हूं वह मैं आप लोगो दो दिन बात बताऊंगा क्योंकि कुछ ऐसी चीज़े हैं जो क veg आने आज पयन है यह निकिए जैसे मैंने आप लोगो बताय था मीन हपेन के बस डिक्टेट करूगा उसके पीछे भी कुछ रीजन है जो मैं आप लोगो दो दिन बाद ही बताऊंगा ठीक है आए फिलाल आज का discussion स्टार्ट करते है बिना किसी देरी के प्राइबर पूरा focus रखे कुछ भी confusion हो तो comment box में पूछेगा वो confusion आप लोगा दूर किया जाएगा पर लेकिन इससे little जो बाते बताएं कोई confusion हो तो दो दिन बाद clear होगा ठीक है दो दिन बाद में कोसिस करूँगा clear करने है अगर situation सही रही तो ठीक है आए ये बात करते है बात की जारे हैं आपर जो innocent people होते हैं यानि कि एक तरीकी से जो लोग होते हैं आप लोगों ने कई सारे जो लोग हो जह सारी परोडम लाइप में जहननी पड़ती है कुछ लोग इन में ऐसे भी होते हैं जो कुछ को अगर कभी उनसे कोई पूछ यहां पर चलना है यार अपने यह सामान दे दो या कुछ भी काम करने के लिए उनसे ना नहीं होता है ठीक है वो कभी भी ना कहना जानती ही नहीं है उनके मुझे ना निकलता ही नहीं है ठीक है तो इसमें से मैं भी एक ऐसा इंसान था अब तक अला कि अब थोड़ा सा चीजों को समझने लगा हूँ तो अब वो चीजे मैंने छोड़ दी हैं क्योंकि उससे बहुत ज़्यादा नुकसान मुझे हो रहा था तो ये कई सारे बच्चे ऐसे हैं जो जिनके मेल आते हैं मेरे पासे मैसेज आते हैं कि सर लाइफ में ऐसा कुछ चल रहा है तो देखे थोड़ा सा चीजों को समझना इस्टार्ट करो क्या सही है क्या गलत है आप लोग ये सोचते हूँ कि सारे इंसान आप लोग के जैसे वो अच्छी थिंगिंग अच्छा थोड़ प्रोसिजर सही थोड़ा सतर करेना पड़ेगा बस यह है यहाँ पर बोलने वाली बात ओके आज का जो आप लोग हैं आपर मैप बेस कोईशन हैं आपर यह हैं आपर ग्रीन लैंड सी जाकर मैप में नहारेगा कहां पर यह लोकेटेट है बागी काफी कुछ शांदा डिसकस करने के लिए आ पर हम लोग नज़र डालेंगे बोर्डर के ओपर जो आग लगी हुई है इंडिया और पाकिस्तान और चाइना का भी एंगल आप लोग को देखने को मिलेगा तो इंपोर्टेंट आर्टिकल है डेटेल में डिसक्स करने वाला हूँ यह वाला जो आर्टिकल है यहाँ पर य हमारी कंट्री पर इसका कैमपेंट पड़ सकता है हाला कि वो आर्टिकल में नहीं है पर वो भी मैं आप लोग को बताऊँगा तो एक अच्छा सा आर्टिकल बना कर हम लोग इसको डिसक्स करने वाले हैं यह यहाँ पर यहाँ पर काफी इंपोर्टेंट आर्टिकल है ट्रे पर इसके बारे हैं तो इसके बारे में हम लोग डिसक्स करेंगे यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलता है जो एडिटर को लेटर लिखते हैं उनका रिपलाई करते हैं तो हमारे लिए इंपोर्टेंट यह नहीं होता है और नीचे भी हाँपर USA के एलिक्सिन के यह उसके बारे में है ठीक हैं तो यह भी डिसक्स नहीं करेंगे COVID-19 के केस कहां का पर कितने आ रहे हैं उसके बारे में बात की जा रही है और यहाँ पर यह काफी इंटरेस्टिंग कार्टून है इसको भी मैं इंक्लूड कर गया चलूँगा जब आर्टिकल आप लोगों से डिसक्स करूँगा तब तक आप लोग इसके बारे में लिखें यहाँ पर यह कौन है और यहाँ पर यह कौन है आप लोगो ने थोड़ा सा भी दो तिन दिन से फोलो कर रहे हैं चीजे तो यह टुटर से लिटेड एक यहाँ पर Code of Contempt का केस निगल का है और यहाँ पर इसको नाम कहा है तो इस पर 40-50 सब लिखेगा हला कि आर्टिकल में जिकर करूँगा जब आर्टिकल डिसस करूँगा इनके बारे में भी तो थोड़ा सा इनके बारे में आप लोगो बता होना चाहिए कि सोसाइटी में चल क्या रहा है एक्जाम में पूछा जाए ना पूछा जा यहाँ पर आप लोगो बता होना चाहिए नितीज कुमार जी चोथी बार जो यहाँ पर बिहार के चीपनिश्टर बनने जा रहे हैं कितने लोग खुसें और कितने लोग ना खुसें तो आप लोग अपना जो भी दिल का दर्द है दुख है खासकर बिहार वासी वो कमेंट लोग बता सकते हैं तो फिर से चोथी बार यहाँ पर यह चीपनिश्टर बनने जा रहे हैं यह कैसा भी होता है कि एक ही इंसान का चेहरा देख देके पक जाती है कही बार जनता तो इसलिए वो यह भी चाहते हैं कि यह थोड़ा कोई नया फेस निकल कर आए तो देखते हैं कि प्रोटेक्ट ओवर रिपब्लिक माई लोड यह निके इनकी जज़ को बोला गया है कि हमारे रिपब्लिक को प्रोटेट करो ऐसा क्यों बोला गया है अभी अर्णब गोस्वामी का एक केस था जो कि हाँपर कोड में पहुचा कंडिशन क्या थी कंडिशन यह थी कि तीन लोग थे हाँ पर जिनके दौरा उनके पैसे नहीं दे गए तो उनके दौरा सुचाइड कर लिया गया और सुचाइड नोट में उनके दौरा लिखा गया है कि अर्णब गोस्वामी जो की रिपब्लिक टीबी के फाउंडर है उनके दौरा भी यहाँ पर एक तरीके से इनके पैसे नहीं दिये गए तो इसकी वज़े से वो सुचाइड कर रहे हैं तो उस टाइम पर जो केस था महरास्टा गौर्वर्मेंट के अंदर यह केस वहाँ पर उस टाइम पर दबा दिया गया और उस टाइम पर इनको कोई भी केस नहीं चला क्योंकि हाँ पर गौर्रम को किया गया उसमें दो पहलो आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेंगे एक तो राइट पहलो और एक जो है जिसको गलत पहलो बता रहे हैं देखें दो तरीके सिचुशन आप लोग समझ सकते हैं अरनब गोस्वामी को क्या किसी भी सिर्जन को इस तरीके से अरेस्ट करना तो वो एक अलग मुद्दा बन जाता है पर लेकिन इस तरीके से पर्टिकलर पर्सम को गिरफतार कर लेना पहले पुलिस को सबूत जुटाने चाहता है और उसके बार ने पैटरन को थोड़ा लेकर चलना चाहता तो इस टेट गोर्मेंट के दौरा यह बोरा गया कि यह गल लेकिन अब यहाँ पर जो गलत काम आभी देखने को मिला वह है आपर कोट का नूर्मलि अगर नोर्मल सो हो माली जिए मैं हूँ या फिर आप हो हमारे उपर कोई ऐसा case लग जाए तो पहले हम लोग session court में जाएंगे session court से अगर satisfy नहीं होंगे उसका dison आने के बाद में high court में जाएंगे high court में अगर फिर चीजे नहीं हो पाते तब supreme court में जाएंगे ये बंदा जो हे सेसन कोड में गये ही नहीं वो भी ऐसा लग रहा था की एक तरीके से इसी के लिए जो कोड है पर फिरी बैटा हुआ है सारी चीजों को छोड़ कर सेम काम सुप्रिम कोड ने किया सुप्रिम कोड इतने दुनियादार ही केस आज के रिमें कोट के सामने पड़े हैं, बहुत सारी प्रेगनेंट वूमेंट है, बहुत सारे बुज़ूर्ग लोग है, जो यातना ही जहिल रहे हैं, आज के रिमें जेलें, पता नहीं किया के कंडिशन चल रही है, उनके सारे केस छोड़कर यहाँ पर जो अरणब है हमारी कंट्री में, वो बस गवर्मेंट के लिए काम कर रहा है, क्योंकि पिछले कुछ ताइम में जितने भी सारे डिजन आये, वो सारे गवर्मेंट के फिवर में आये, एक भी डिजन गवर्मेंट के अपोज में नहीं आये, और जो डिजन गवर्मेंट के अपोज में आ सकते थे, वो अब तक pending पड़े हुए है, जैसे कि आर्टिकल 370 में क्या करना था, अब तक pending पड़ा हुआ है, इसी के साथ में जैसे अभी आंदर परदेश के अंदर, तेलंगाना के अंदर जो case चल रहा है, तेलंगाना नहीं, आंदर परदेश के अंदर, आंदर परदेश समझे कि जो एक case था, जो काफी लंबे समय से, साहिन बाग का, वो case का decision दबाया, जब आपर साहिन बाग का मुद्धा ही खतम हो गया आपा, तो यानि कि अभी यहाँ पर जो राइटर है, वो काफी गुस्ते में हैं बोल रहे हैं कि, कि प्रोटेक्ट ओवर रिपब्लिक यानि कि एक तरीक से, हे भगवान एक तरीक से माई लोड को बोला गया है, कि हमारे रिपब्लिक को प्रोटेक्ट करो, आप तो बिल्कुल उसके लिए काम ही नहीं कर रहे हो, बिल्कुल अंदा दूंदो कर आप लोग काम कर रहे हो, इवन जो अभी कार्टून में आप अधर के अंदर में, और यह भी कंडिसन वहाँ पर यह निकल कर आए कि जब अरनब गोष्वामी के जो जनलिस्त है, वो फ्लाइट के अंदर घुसकर किसे कोशन पूसता है तो वो सही है, पर लेकिन अरनब गोष्वामी से अगर कोई कोशन पूसता है, तो यह निकि कहने का अभी आयोध्या का जो डिजन आया, चलिए सही है डिजन आया हम लोगों ने accept किया अपर सबने, लेकिन उसी ही के कुछ बात में ही, जो उस टाइम पर चीफ दिस्टी तो उनको राय सभागी पोस्ट दे दी, वह ऐसा तो नहीं होना चाहिए था, क्योंकि एक कूलिंग चाहिए और कहीने की चुप बैठे रहे जब आर्टिकल 370 को चेंज किया गया, अब तो पूरा एक डिर साल हो चुका है, अब उसके उपर बाते क्यों नहीं किया रही है, तो वो सारे मुद्दे, तो ये सारे कई सारे मुद्दे ऐसे हैं, जिसके उपर कोशन मार्क लगाया जा रहा है, तो ये थे सारे मुद्दे बाकी आईए, अब कुछ important issue देख लेते हैं आपर, ये तो जो भी चल रहा है country में वो मैंने बताया, आभी बात करते हैं question के बारे में, सबसे पहले आप लोग के सामने question है, discuss the current state of India and Pakistan relation, and comment करने आप लोगो way forward की दोनों के relation, जो है country की बीच में कैसे हैं, किस तरीके से उनको आगे अच्छे level पर हम लोग ला सकते हैं, basically, ये बोनने की कोसिस के जा रही है, तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर इसको देखे, तब ही आप लोग समझे पाएंगे, हाँ पर दो धारी तलवार यहाँ पर चल रही है, यानि कि हमा ये जो एक साइचीन वाला जो पोर्शन है, राइट साइड वाले हैं, हाँ पर, हाँ एक बच्चे के दोर कमेंट कियागे, कि सर जब मैप आप दिखाया करो, वर्ड वाला खास कर, उसमें ये बता दिया करूँ कि इंडिया के लेफ्ट में जा रहे हैं, इंडिया के रैट म पर ये है, ठीक है, तो माली जे उसको दिखता नहीं है, तो उसको ये पता होना चाहिए, कि इंडिया के मैप के राइट में जा रहा हूँ, ये इंडिया के मैप के लेफ्ट में जा रहा हूँ, तो ये एक इश्यू मुझे लगा, तो आगे से मैं इसको धिहान रखा करूँ फिर भी अगर भूल जाता हूं तो आप लोग बिलीज को रिकॉल कराए किजे, तो यह एक अच्छा पॉइंट है, ताकि जो बच्ची जो इनको दिख नहीं पाता है, जो इनको दिखता नहीं है, वो भी लेक्टर सुनते हैं, तो उनकी भी mind में clarity रहे, खासकर map को लेकर, ठीक है, तो यह basically एक अच्छा point मुझे लगा, तो ऐसे point आप लोग जुरू बताए किजे, अगर किसी को ऐसी दिक्कत होती है, तो ठीक है, तो बाकि यहाँ पर जिसे इंडिया के map में आप लोग देखिए, तो यहाँ पर जब आप लोग राइट सैड में जाएंगे, तो यह चाइना के control में पोर्षन है, और लेट सैड में जब आप लोग जाएंगे, तो यहाँ पर यह पाकिस्तान के control में पोर्षन है, जिसको गिलगित बल्दिस्तान बोलते हैं, और जिसको exciting बोलते हैं, यह चा आप लोग हैं, आप पर Siachen Glacier देखने को मिलता है, नोर्थ साइड में मैप के, ठीक है, तो ये काफी important area है, बाकि ये जो वाला portion आप लोग है, आप लोग है आप देख रहा है, ये आप जो गिलगित पल्दिस्तान वाले portion से शटा हुआ है, इनके LAC की side में, तो ये left side में थो create कर रहे है, रीजन के है, एक side में पाकिस्तान आगया और दूरे side में आगया चाइना, और दोनों मिलकर लगोटे है, यार हमारी country के लिए problem create कर रहे है, तो उसी के बारे में क्या article है, समझते हैं, आर्टिकल में ये बोला गया है, कि अभी आप लोग को ceasefire violation देखने को मिला, since fire के है, हमारी country में इंडिया और पाकिस्तान के बीच में 2003 में एक agreement sign किया गया था, कि हम लोग border पर आकर एक दूसरे के साथ में लड़ाई नहीं करेंगे, पर लेकिन ऐसा हुआ नहीं, तब से लेकर लगा था लड़ाई चलकी रहती है, और तब से लेकर तो छोड़िये, अ अभी recently जो ceasefire violation हुआ हमारी country और जो पाकिस्तान के बीच में जो border है वहाँ पर, तो इसमें हमारी country के चार जवान, इसी के साथ में चार जो इंडियन आर्मी के जवान है, और BSF एक personal, तो इनकी जान चलिगी हैं हाँ पर, जो firing इसमें चल रही थी, यानि कि आप लोग ये बो civilian हैं, उनकी जान गई है, cross border के बारे में अगर बात करें, Indian government के दोरा, पाकिस्तान को यहाँ पर एक तरीक से बोला है कि पाकिस्तान ने, जो firing की है, यह firing वो किसी मकसद से करते हैं, मकसद क्या रहता है, इनका दो मकसद रहते हैं, देखिए, यह क्या करते हैं, बेसिकली, इनको रास्तान मिल पाता है, और जो ground के नीचे से जो रास्ता जाता है, ठीक है, आप लोगों ने movie देखियोगी, सलमान खान की जो बच्ची को छोड़ने के लिए पाकिस्तान जाता है, ठीक है, तो वो वाले उसमें क्या रहता है, गी नीचे से निकल के, border के नीचे से निक आती है, उसके जस्ट पहले हर साल ही इनकी हरकते देखने को मिलती है, क्या करते है, bombardment करते है, border पर, ताकि इंडियन जो force है, उनकी bombardment में लगी रहे, और उनका कोई बंदा जो है, वो पास के थूरू निकल कर इंडिया के अंदर गुझ जाए, या फिर under, जो ground route है, उससे इ जो प्रैमिस्ट है, वो भी इहाँ पर दिपावली के टाइम पर कहा गए, इहाँ पर यह पर यह पर प्र्टिक्लर जुमोएन कासमीर वाले एरे में आप लोग को देखने को मिले, तो इनके द्वारा बोला गया, कि एक तरीके से परचंड जवाब दिया जाएगा पागिस् किसी का नाम नहीं लिया गया, नो डाउट कि इनके द्वारा कोई नाम नहीं ले गया, पर डिरेक्ट इनके द्वारा पागिस्तान और चाइना के ओपर कमेंट किया गया है, तो यहाँ पर पागिस्तान के जो प्रैमिस्ट रदे, अब उन्होंने सुना चीजे, तो वो भी तो फड़े ना बैटने वाले थे, कुछ तो बोलना पड़ेगा, तो उन्होंने बोला कि बताओ यार क्या बोले, तो उनके द्वारा भी खुरूब बाते बोलेगे, उनके द्वारा बोला गया, कुछ ऐसी बाते जो की जोक लगती है कई बार, उनके द्वारा बोला गया कि पागिस्तान के अंदर जो terrorist attack होते हैं, तो पागिस्तान की जो military है उन्होंने बोला full capable है, एक तरीके से full able है, पागिस्तान की military और national border के जो हम लोग जो issue है उनको भी हम लोग solve कर सकते हैं, ठीके, यहनों के पागिस्तान में खुब ability है, एक तरीके military के बारे में बोलना चाह रहे थे और इसी के साथ में national जो border है एक तरी से issues हैं उनको भी हाँ पर resolve कर सकते है national जो resolve करते है issue को यह निके defend करते हैं एक तरी के से border को लेकर बाते की गई border के उपर ऐसा लगता है कि यह बैठ कर आकर इनके दोरह बोला गया कि पागिस्तान के अंदर जो भी terrorist activity और यह वो इंडिया करा रहा है और यह इंडिया इसलिए भी हाँ पर हरकते करा रहा है क्योंकि इंडिया नहीं चाहता है चाइना पागिस्तान जो हाँ पर कास घर से लेकर गवादर के पोर्ट तक पूँचता है चाइना और पाकिस्तान यहाँ पर और इधर आप लोग देखें आपर यह पर पर पर्टिक्लर जो मुद्ध है यह इंडिया का जो एरिया है वहाँ से वो कर जाता है लेकिए गिलगित बल्दिस्तान वाल यहाँ पर एक तरी से डबल गेम खिल रहा है कि इंडिया जो है कि इंडिया ने बौल देखें पाकिस्तान की जो भी मीडिया में जो कमेंट निकल करा रहे है वो सारी मंघडनत कहानिया है इनका वास्तिवी जीवन से कोई संबद नहीं और अगर संगबद होगा तो भी से मा पाकिस्तान आप लोगो देखने को मिलेगी ठीक है उर्यदा सर्जिकल इस्टाइक जो अंदर घुसकर मारेंगे फिर वो कंडिसन आप लोगो नजराएगी यानिकि यह जो पूरा मुद्दा चल रहा है पाकिस्तान एक तरीके से बोला जाए तो अपनी इमेज को सही करने की का 4,052 ceasefire violation हो चुके हैं अगर जनवरी के महीने से हम लोग count करते हैं यहनकि आप लोग यह देखिए 365 दिन होते हैं और 4,000 की बात की जाए तो एक दिन में कितनी बार यहां पर violation होए होगे ठीक है चलिए मैत का question हो गया एक question है चलिए मैत का आप लोगे लिए एक साल में 365 ठीक है और पूरी साल में अब तक का लगा लिए अगर चलो पूरा साल लगा लिजे 2020 का की 4,052 ceasefire होए है तो एक दिन में कितने ceasefire होए है ठीक है यह है question चलिए question का अटेम्ट की जिए comment box मैं आगे चलता हूँ पाकिस्तान जो है यहाँ पर यह आज की दर में देखें तो इं time duration start होने वाला है as a non-permanent member यहाँ कि UN की security council में दो साल के लिए election हमारा हुआ है 2021 और 2022 के लिए और इस 2022 में हमारा जो आजादी का जो साल गिरा है वो भी हम लोग celebrate करने वाले है तो यह जो time duration यहाँ पर आने वाले है यह time duration basically इसलिए समझाने कोश की जारी है कि अगर हम लोग क इसलिए के साथ में finance selection task force में पाकिस्तान को ग्रेलिश्ट में डाल रखा है और फरवरी में फिर से उसको review किया जाएगा तो हमारा उपर यहाँ पर अरोप लगा अगर पाकिस्तान यह बोलना चारा है कि हम लोग यह हरकते नहीं करें इंडिया यह हरकते कर रहे है यह यह हमा आरे उपर अपना ठेगरा फोड़ने की कोस कर रहे है और चाइना का नाम लेकर बार-बार यहाँ पर यह वो थावित करना चाहते है कि इंडिया और चाइना के जो relation है आजके वह काफी बुरे लेवल पर है इवन हमारी country के जो फोरें सेग्रेटर हैं खुद बोल चुके हैं वो काफी बरबाद लेवल पर पोँचे हुए है तो दोनों साइट से चाहे पाकिस्तान की बार से बात कलिए है तो इंडिया दो फ्रंट पर वार लड़ रहा है आजके में तो खासकर इंडिया को यह सारी चीज़ समझनी पड़ेगी और इस ही के साथ में जो टेरिश टेर् तो यह था पुरा आर्टिकल, I hope कि आप लोगे माइन में किलार्टी आई होगी, और इसलीके साथ में, पास्ट में जो भी रिलेशन नहीं है, उनको सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, और परजेंट सिनेरियों को ध्यान में रखते हुए, आप लोग कोश्चन का अंसर दीजेगा, ठीक है, तो कोश्चन जुरू रटेम्ट किया, किजिए, कई सारे बच्चे बहुत प्यारा अंसर लिख रहे हैं, इवन दीपावली की चुट्टी में भी उनके द्वारा अंसर लिखे गए हैं, यार सेल्यूट है इस तरीके से आप लोग पढ़ रहे हो, मैंने बोला है, चाहे चुट्टी हो, चाहे कुछ भी हो, कम से कम 3-4 घंटे तो निकाली सकते हो ना, पूरे दिन में, पूरे 24 घंटे आप लोग खेलोगे तो नहीं, तो फिर आखिर क्यों, ऐसा क्यों, इसमें आप लोग एक तरीके से फोकस देकर नहीं चल रहे हैं, ठीक ह मनेपुर और नागलेंड, और इसी के साथ में अरनोचल परदीज, ये चार राज्य हमारी कंट्री के ऐसे हैं, जो मैनमार के साथ में टेच करते हैं, और मैनमार के साथ में हमारा नोर्थ इस्टन रिजन टेच करता है, तो यहाँ पर अगर मैनमार में सांती रहेगी, तो हम लोग उनको निष्टे नाबूत कर सकते हैं, तो हमारे मैनमार के साथ में रिलेशन अच्छे रहे हैं, काफी ज़यदा जुरूरी है, पर लेकिन यह जो आटिकल है, यह मैनमार के इंटरनल चीजों के बारें बात कर रहे हैं, मैनमार की जो लिडर है, इनका नाम है आएंग सां सभी की, ठीक है, इनको नोबेल प्राइज मिल चुक है, आप लोग यह बताएए, इनको नोबेल प्राइज कम मिला था, नोबेल पीस प्राइज इनको मिला था, क्योंकि काफी लंबे समय तक मैनमार की जेल में भी हाँ पर इनको बंद रखा गया, और फिर इनको एक तरीके उससे उप गई थी जनता क्योंकि military जो है अपने इसाब से रूल करती है और यहाँ पर एक तरीके से ये एक democratic leader थी बोल रही थी कि Myanmar के अंदर election होने चाहिए और proper way में जिस तरीके से एक democratic government चलती है ऐसे चलने चाहिए पर लेकिन आज किट में जो interesting चीज़ा वो यह है कि Myanmar के आर आर्मी है उनके पास में defense ministry permanent रहती है बाकी और भी कई सारी ऐसी post है जो उनके पास में रहती है जिसकी वेसे जो Myanmar के अंदर situation यह हो काफी खराब रहती है क्योंकि Myanmar के हिसाब से जो आर्मी है उसके हिसाब से इनको काम करना पड़ता है यह condition है लास्ट टाइम 2015 में election हो थे जब election हो हाँ पर आर्मी और इनके द्वारा एक गडबंदर की government चलाएगी उस government में condition यह थी कि इनको आर्मी के इसाब से बोलना पड़ता था तो यहाँ पर जैसे रखाइन वाले state यहाँ पर आप लोगे सामने है आपर यह जो रोहिंगा community को मार कर यहाँ से भगाया गया तो उस मुद्दे parallel में चल ही रहे थे वो सारे मुद्दे एक side में चल ही रहे थे कि उस time पर यहाँ पर कई सारी situation मेर मार के अंदर चल रहे थी और उसी time पर एक रखाइन वाला state यहाँ पर जो सामने निकल कर आए यह मुद्दा रोहिंगा community को मार मार कर भगाया गया और बोल रहे तो 476 seat में से 346 seat यह जीत कर रहे हैं और 322 seat चाहिए हाँ पर एक तरीक से government को जो full majority में party बनाने के लिए इनकी country के इसाब से बाकी अगर बात करें military के link जो main opposition है और जो हाँ पर democratic party है दूसरी वो only 25 seat यहाँ पर जीत पाई यहाँ कि सारी seat आंग सांग सुई की जीत कर चलीगी 2015 में भी हाँ पर pro democracy icon की तरीके से इनको दिखा गया था full democracy transition की बात करे थे पर लेकिन condition ऐसी हो नहीं पाई तो आंग सांग सुई के हैं वो president बनने से उनको रोग जा गया था last time भी यहाँ पर president नहीं बन पाई थी और समिधान में अगर change भी करना पड़ जाए तो समिधान में change करना भी हाँ पर आर्मी के help से आप लोग को करना पड़ेगा तो समिधान में वो change भी नहीं कर पाए रेकाइन वाले state में लगबग 4,40,000,000 के करीब जो रोहीं का community है उनका exodus वाए यह उनको निकाल दिया गया तो एक तरीक से democracy के ओपर एक dent लग गया तो यानिके इनके ज हमें से यह बोलते हैं कि internal condition जो हमारी country में वो भड़ काफी complex है पहले आप लोग को वो समझने पड़ेगा उसके बाद में comment किया किजिए तो military जो है वो एक तरीके से हमारी country में कहने के लिए free election है कहने के लिए democracy है पर लेकिन exactly हाँ पर military जो है वो parallel में इहाँ पर काम करती है एक तरीक से support करती है कि इनको निकाल के बार फैंगो तो leader कुछ बोल नहीं पाते है क्योंकि उनको पता है कि military का आद में power है उनके आद में हतियार है तो एक तरीक से जो democracy के लिए transition करने की यह बात करें आराम आराम से तो उसमें सोच कर काम करना पड़ेगा कल को फिर से military जो प्रेटर सिफ है वो भी फ्रेस है भी लोग भूले भी नहीं है फिर से आपर वो अगर जुन्टा जो इनकी military है वो फिर से पावर में आ जाती है तो सारा जो अब तक किया रहा है वो धरा रह जाएगा ऐसे ही अब यहाँ पर यह कि कहीं काम करती रहेंगी अब सैकिंड टरम इनकी स्टार्ट होगी है काफी सारा इनके पास मेजरोटी है तो फिर से जन्रल जन्ता जो है और military जो है उसके बीच में एक वफर का काम करती रहेंगी यह फिर जो इशूद है उनको भी soul करने की काम करेंगी यह यानिकि जिन्यों सायर जो है उसके खिलाब कुछ बोलेंगे आने वाल है खासकर इनकी पावर को जहान में रखते हुए ठीक है तो यह बाते हैं पर बोले गई हैं नेक्स जो आर्टिकल है यह एक इंटरेस्टिंग आर्टिकल आप लोग बोल सकते हैं यहां पर इस आर्टिकल में जो बात की जा रही हैं वो यह हैं कि अभी recently हमारी country में labor laws reform लेकर आए गए तो labor law में के अंदर जो reform लेकर आए गए हैं वो सारे reform जो हैं वो कहीं न कहीं जो उनको ठंक से अगर देख रहे हैं वो जो job करने वाली labor हैं उसको खिलाब में और जो job देने वाली companies हैं उनके favor में हैं आपर यह पर अभी बोला गए कि काफी ज़दा worker की जो ability है उनके safe guard पर एक तरीक से attack किया गया है central government के द्वारा जो बहुत सारे labor laws हैं उनको change कर अगर चार labor laws हमारी country में लाए गए हैं लेबर लो में अगर reform के बारें बात करें तो यह आज की बात नहीं है यह 1991 में चीज़े श्टार्ट हुए थी तो यहाँ पर जो solution निकाला गया था बोला कहते हैं कि यहाँ पर हम लोगो solution करना पड़ेगा कुछ ना कुछ ताकि economic growth यहाँ पर हो सागी हमारी country में privatization लाए गया, liberalization लाए गया, globalization लाए गया तो सब ने यह सोचे कुछ ना कुछ चीज़े हाँ पर change होंगी अच्छे से तो हमारी country में job creation अच्छा होगा, तो 1998 से लेगे 2002 तक का जब BJP की government थी उनके द्वारा second national labor commission लाए गया, उस time पर यहाँ पर एक तरीक से जो limited trade union है, उसकी representation को control करने की कुछ केगी, trade union क्या होता है, आप लोग मालेजे आज केड़ में किसी particular area में काम करना स्टार्ट करते हैं, तो आप लोग की आवाज उठाने के लिए आप लोग एक union मनाते हैं, ताकि अगर कुछ गलत होता है, आप लोग की आवाज को सुना नहीं जाते हैं, तो उसको एक तरीके से union बोलते हैं, और trade के field में अगर कोई ऐसी union होती है तो trade union, ऐसी farmer की union होती है, तो हरे केरे में ऐसी union होती है, जो उनक आवाज उठाने का काम करती है तो यहाँ पर consequence एक तरीक से क्या हो है आपर जो recommend दी कही commission के द्वारा ठीक है तो trade union across the country जो थी एक तरीक से उनके द्वारा reject किया गया चीजों को पर लेकिन फिर भी चीजों जो थी वो आगे बढ़ी चार labor laws यहाँ पर लाए गए में पारलेमेंट में अपोजिशन भी absent थी हो आपर अपोजिशन भी छोड़ता चली गए थी उनसे भी नहीं पूछा गया है इसी के साथ में जो parliamentary standing committee थी उसके द्वारा जो recommendation दी गई है उसको भी आपर लेकर आए तो उसमें ना तो जनता के में यहाँ पर normally अगर normal जनता है या फिर एक तरीके से जो हमारी society है उसके फायदे में उनली उसके फायदे में जो जो provide कराने वाले है इस में common क्या है आपर common यह कि dilute यह किया गया है कि जो employer है जो उनके right है ठीक है एक तरीके से उनको तो अच्छे से protect किया गया है और जो employee ह यहाँ पर क्या बोला था में यह बोला था कि जो worker है उनके तो जो right है उनको डायलूट किया गया है और जो job देने वाले है जो employer है उनके जो right है उनको product किया गया है एक तरीक से undermine क्या ज़र रहा है worker का right है उनके जो association है यह उनके जो collective action है उनको बिलकुल side में रखा जा रहा ह ट्रेड यूनियन जो है आप पहली बार जो इमर्ज होकर आई है वो 19 सेंचुरी में है आप इमर्ज होकर आई है और उस टाइम पर बोला गए कि मैनेज किया जाएगा जो वरकर है उनसे लिड़ी जो भी प्रोब्लम है उनकी दिक्कतों को सामने रखा जाएगा उनकी आवाज को उठाय जाएगा पर लेकिन अब की बार ऐसा नहीं हो रहा है सारी चीजों को सैड में रख दिया गया है जो ट्रेड यूनियन के थुरू वरक वरकर की जो बेटर कंडिसन को बात करते हैं उनको अच्छी से वेज मिलनी चाहिए कि फेर इंप्लियमेंट कंडिसन होना चाहिए जहां पर वो काम करें वो अच्छा होना चाहिए पर लेकिन आज की डेट में अगर आप लोग देखेगा ये सारी चीजों को तांक पर रख दिया गिया है तो वरकर अगर बात करें उनके लीगल राइट के बारे में सब चीजों को सैड में रख देगा है इंडिया के अंदर अभी फिलाल और इसी के साथ में कोलोनियल रूल नहीं था एक तरीक से कोलोनियल रूल टाइम की जो कंडिसन थी वो वन कही हाँ पर सामने निकल करा रहे हैं जब अंग्रेज्जो हरकत कीया करते थी यमि amplifier के ओपर ध्षानी रखते थे वो बस अपने profit के ओपर ध्षान रखते थे आज के में present government भी ऐसा ही कुछ कर रहा है ऐसा है आपर « रैटर» बोल रहे हैं अगर बात करें colonial rule में 1926 में trading union लाई गयी उस थाईम प एक तरीक से काम करना चाहिए पर लेकिन फिलाल जो एक्ट है उसने आपर जो डी रेजिस्टर करने का यानि यह माली एक ट्रेड यूनियन हम लोगों ने बना ली वो ट्रेड यूनियन में माली जो हम लोग फाइनस में कुछ घबला बाजी करें पैसा आतो रहा है ट्रेड नको जल्दी से जल्दी डिरेजिस्टर किया जा सकेए और लेबर लोग उसके ओपर ज्सके ओपर जधा फोकस नहीं जा रह intentar आपर चीज हैार ओपर वे में चीज़े नहीं चल रही है, तो यह सारी जो सिचुएशन है, आपर क्या काम किया जा रहा है, इसके अंदर तो वह हम लोगो समझना पड़ेगा, और अगर कोई ट्रेड यूनियन आज के एड में अपना, जो यहाँ पर रेश्टेशन है, उसका कैंसिल हो जाता है तो कोई भी अगर कोई भी ऐनी कलेक्टिव डिजिजन या फिर मेंबर के द्वारा, इलेक्टेड ओफिसर के द्वारा जो लिया जाता है, उसको इलेगल करार दे दिया जाएगा, यानि के इंटरेट वे में आप लोगो यह समझे, अगर ट्रेड यूनियन को डिरेजिस्ट इंटरेट वे में आप लोग ऐसा बोलिए, कि इंटरेट वे में अगर आप लोग यहां पर बोलकर चलिए, कि ट्रेड यूनियन को बेक तरीक से बहुती एक कमजोर बनाने की कोशिस की जारी है, ताकि जो जो प्रोवाइड कराने वाले हैं, उनके हाद में पावर रहें, ज जो परने वालों के हाद में पावर रहें, उनके खिलाब कुछ भी किया जा सके, उनके खिलाब कोई आवाज भी न उठाए, तो यह बेसिक यहां पर जो फंडा निकल करा रहे है, यह काफी एक खतरनाक सिचुएशन यहां पर क्रेट करा है, जिसके बारे में आपर थोड़ इसके बारे में साइन नहीं किया था, तो यहां पर यह 16 मेंबर की बोड़ी थी, अभी यहां पर यह 15 मेंबर की बोड़ी रह गी है, तो 15 मेंबर जो आप लोग यहां पर देखने को मिलेंगे, इसमें आशियान की मेंबर है जिसे इंडोनेशिया, मलेसिया, फिलिपिन, यनमार, कंबोडिया, इसी के साथ में आप लोगो देखने को मिलेगा, चाइना, जापान, साउथ कोरिया और अस्टेलिया, पर लेकिन यहाँ पर इंडिया नहीं है, क्योंकि इंडिया इससे बाहर निकल गया था, जो मेंबर हैं, वो नियरली 30% of the global GDP, आप लोगो देखने को म बात करेंगे, थ्री लार्जेस जो एकनोमिक पैक्ट हैं आप, खासकर अगर बात करें, चाइना, जापान, साउथ कोरिया पार्ट हैं आपर, फ्री ट्रेड एग्रिमेंट का, तो वो चीज़े देखने को मिलेगी, नॉमबर 4-2019 में, यनिके लास्ट येर लगबग इसी टा तो अपनी कंट्री के जो छोड़े-छोड़े जो गाम करने वाले जो लोग हम लोगो प्रोडेट करना था, दूसरा, अास्टेलिया में जो डेली प्रोडेट है, और चत्र हम लोगो अपनी country के फाइदे के बारे भी यहाँ पर सोचना था, तो सारी situation देखने को यहाँ पर मिल रही थी, तो इसी के बारे में यहाँ पर जो थोड़ा सा समझ लेते हैं, regional comprehensive economic particip के बारे में, तो यह सारी country आप लोग के सामने जो मैंने दिखा रखी है, बाकि जो regional comprehensive economic particip है, free यहाँ पर आप लोगो देखने को मिलेगा, Australia था और New Zealand था, पर लेकिन आशियान मेंबर तो ऐसे कैसे ही हैं, यहाँ पर जो पांच मेंबर हैं, इंडिया बाहर निकल गया है, तो बच गए कौन से, New Zealand, South Korea, Japan और यहाँ पर चाइना और Australia, तो यह पांच मेंबर यहाँ पर चाइना के साथ में free trade agreement रहने वाले हैं, वो situation कैसे बनने वाली है, तो काफी कुछ यहाँ पर एक दूसरे का interest यहाँ पर जुड़ने वाला है, तो उसमें कैसे एक balance मना कर चला जाएगा, तो देखने वाली बात होगी यहाँ पर, 2017 में regional competitive partnership जो हैं, बोला जारता है कि यह लग to reapply for membership, यहनि कि अगर इंडिया का part बनना चाहते लगा, फिर से इंडिया को reapply इसके अंदर करना पड़ेगा, यहनि कि इंडिया को बाहर निकाल दिया गया, निकाल दिया कि हम खुड़ गर आएं, क्या निकाल दिया है, यह तो पीछे पड़े हैं, यह जोईन खलो, जोईन कर सकते हैं, पर फिलाल के लिए एक अच्छा डिजन था, हमारी कंटरी के point of ुच अगर देखा जाए, तो central government के दोरा एक अच्छा डिजन लिया गया था, ठीक है, तो यह एक appreciate करने वाला डिजन था, हमारी कंटरी किसानों को जहान में रखते हैं, वो सारी condition अगर हम लोग तो यही बहुत बोली गए, अभी हाँ पर यह 37, यहाँ पर यह 37 वी आशियान summit में हाँ पर जो virtual ही, यहाँ पर यह सारे discussion कियेगे, तो आप आगे चल कर regional comprehensive economic partnership कैसे बनने वाली है, क्या है condition इसकी चलने वाली है, उसके ओपर कई सारे article आप लोग को देखने को मिलेगे, तो व बाद में map-based question था आप लोगे सामने, next हम लोगों ने आपर overview देखा सारे articles का, article जो हम लोगों ने सारे discuss किये, इसी के साथ में कार्टून भी हम लोगों ने देखा, ठीक है, तो निहार, यह बिहार के चीपनिश्टर बनने वो सारे चीज़ देखी, इंडिया पाकिस्तान के आप लोगों को मैंने question भी दिया, जो कि आप लोगो attempt करना है, तो इस question को आप लोग अच्छे से attempt केज़ेगा, तो जो भी चीज़े हैं, जो मैंने आप लोगो समझाई हैं, या जो आप लोगी समझ में आई हैं, जो चीज़े आप लोगो लग लग रहा है, अच्छी हैं, बाकी अगर आप लोगो लेक्चर यहां तक आप लोग देख चुके हैं, और लेक्चर में आप लोग कुछ भी अच्छा लगा है, तो आप लोग अपना feedback जुरू दीजेगा, तभी आप लोग लेक्चर share और like करना है, अगर पसंद आदा है, पसंद नहीं है तो बिल्कुल चीजे share करते हैं, तो मैं भी उसको social media पर share कर देता हूं, ठीक है, इस्टाग्राम पर आप लोग connect हो सकते हैं, आपर मेरे साथ में, यहाँ पर pictures जो होती है, मेरी personal वो share किया आती है, और Facebook पर भी मेरे साथ connect रह सकते हैं, तो मिलता हूं एक लेक्चर में, बढ़ोग को नमस्त